जो मेरे अंदर जो भावना है कि मुझे जनता की सेवा करनी है और बिल्कुल निस्वार्थ भाव से, ये सिर्फ मेरे पिताजी से मैंने आ, मुझे लग रहा है उन्हीं से मैंने सीखा है। मेरी मदर मेरे पे बहुत स्ट्रिक्ट भी थी, आ, जो रूल्स एंड रेगुलेशंस मेरे फ्रेंड्स पे लागू होते थे मुझ पे भी होते थे और बिल्कुल मुझे एक बजट दिया जाता था कि इससे ज़्यादा आपको स्पेंड नहीं करना है और आ, बिल्कुल नॉर्मल तरीके से आ, मैंने अपना बचपन जिया। सात आठ साल की थी, दस साल की थी, घर छोड़ के अपना सूटकेस सूटकेस पैक करके घर छोड़ के चली जाती थी बस स्टैंड पे और वहाँ बैठ जाती थी कि मैं घर छोड़ के जा रही हूँ, या तो मेरी बात मानो या मैं घर छोड़ रही हूँ। कुछ नहीं होता था, एक दो घंटे बाद वापस मैं घर आ जाती थी।
कई शख्सियतें अपने व्यक्तित्व से लोगों के जीवन में अमिट छाप छोड़ जाती हैं। ऐसा ही एक व्यक्तित्व है जयपुर की पूर्व राजकुमारी diya kumari का। इस समय हमारे साथ खुद diya kumari हैं। diya kumari जी, आप पॉलिटिक्स में आई 2013 में, उससे पहले का जो आपका जीवन था उस बारे में हमें शुरुआत में बताएं कि कैसे आपने अपना बचपन जिया और आपको क्या प्रेरित किया, अपने पिताजी से कितनी प्रेरणा मिली आपको?
जी, आ, मुझे आ, जो आज मैं पॉलिटिक्स में हूँ और जिस तरह से आ, जो मेरे अंदर जो भावना है कि मुझे जनता की सेवा करनी है और बिल्कुल निस्वार्थ भाव से, ये सिर्फ मेरे पिताजी से मैंने आ, मुझे लग रहा है उन्हीं से मैंने सीखा है। और जिस तरह से उन्होंने आ, देश की सेवा की, वो सेना में थे, आ, उनको महावीर चक्र से भी सम्मानित किया गया और आ, वो उनके जो दिल में मैंने देखा, चाहे कुछ भी होता था, जयपुर में कोई भी घटना होती थी, चाहे रायट्स होते थे, कुछ भी होता था, वो वहां पहुंच जाते थे विदाउट एनी सिक्योरिटी। वो बिल्कुल अपने बारे में नहीं सोचते थे, सबसे पहले वो सोचते थे कि नहीं, मेरे लोग, मेरे मेरा वो परिवार है। तो वो मैंने उनसे सीखा और उन्हीं से मुझे प्रेरणा मिली और आज मैं राजनीति में हूँ। मेरी माताजी भी बहुत ही बचपन से बहुत डाउन टू अर्थ मैंने एक जीवन जिया है। मैं एक आर्मी ऑफिसर की बेटी की तरह भी मैंने आर्मी हाउसेज में मेरा बचपन व्यतीत हुआ है। बहुत नॉर्मल माहौल था वो, एनवायरनमेंट था वो, और मुझे लग रहा है उससे मुझे बहुत ज़्यादा आज जो मैं हूँ बहुत कुछ उस कारण से हूँ। और उस जो मेरा वो बैकग्राउंड था, जो मेरा जो ये एक बचपन जो मैंने एक बहुत ही नॉर्मल सराउंडिंग में दिल्ली में मैं पढ़ी हूँ मॉडर्न स्कूल में, उसके बाद मैं एमजीडी में भी पढ़ी, फिर मैं लंदन में भी मैंने आर्ट्स कोर्स किया, डेकोरेटिव आर्ट्स पे मैंने डिप्लोमा भी किया। ये सब चीज़ें एक बिल्कुल नॉर्मल जैसे कोई भी यंगस्टर होता है स्टूडेंट लाइफ में भी और बचपन में भी दिल्ली में नॉर्मल बसेस से भी मैं स्कूल जाती थी, तो बिल्कुल वो सब कुछ मैंने देखा और मुझे लगा कि मैं बहुत कुछ अलग नहीं हूँ। बिल्कुल मैं इस परिवार में मैंने जन्म लिया है।
तो उसके लिए आप किसको सबसे ज्यादा श्रेय देंगी, क्योंकि आपके पिताजी भवानी जो भवानी सिंह जी, जिन्होंने जो जयपुर के पूर्व महाराजा भी थे, और जिस तरह से उन्होंने आपको बचपन में पालन पोषण किया, क्या आपको लगता है कि वो एक बड़ा कारण रहा कि कोई भी भेदभाव नहीं रहा? आप जयपुर की राजकुमारी बिल्कुल है रही हैं, तो उसके बावजूद जिस तरह से आपका अपब्रिंगिंग रही, क्या वो एक बड़ा कारण था कि कोई भी आपको ये डिस्क्रिमिनेशन नहीं लगी?
हाँ बिल्कुल, बहुत बड़ा कारण ये था कि उन्होंने ना तो मुझे, और मुझे एक बिल्कुल नेचुरल नॉर्मल वे में उन्होंने मुझे बड़ा किया। आ, मुझे आ, मेरी मदर मेरे पे बहुत स्ट्रिक्ट भी थी। जो रूल्स एंड रेगुलेशंस मेरे फ्रेंड्स पे लागू होते थे मुझ पे भी होते थे, और बिल्कुल मुझे एक बजट दिया जाता था कि इससे ज़्यादा आपको स्पेंड नहीं करना है। और बिल्कुल नॉर्मल तरीके से मैंने अपना बचपन जिया और मेरे पिताजी से बहुत मुझे इंस्पिरेशन मिली। वो बहुत हम्बल एक व्यक्ति थे, बहुत नॉर्मल हम्बल थे, इतना हम्बल व्यक्ति मैंने आज तक नहीं देखा।
थोड़ा सा हम चलेंगे बात करते हुए, और जो लंदन में आपकी पढ़ाई रही, डेकोरेटिव आर्ट्स आपने जो पढ़ा, उस बारे में कुछ बताएं, कैसे आपका वहां पे स्टे रहा? वहां पर तो बिल्कुल भी आपका जो आ, माना जाता है कि एक रॉयल अपब्रिंगिंग होती है, वो तो वहां पर बिल्कुल भी नहीं रहा होगा।
नहीं, बिल्कुल भी नहीं। एक मैं नॉर्मल, पहले तो मेरे पेरेंट्स, मेरी मदर मेरे साथ कुछ समय तक रही थी वहां पर, कुछ महीने, उसके बाद फिर मैं अकेली ही रही थी। आ, बिल्कुल आ, और स्टूडेंट्स की तरह, मतलब मुझे बिल्कुल नॉर्मल एनवायरनमेंट में मैं रही। आ, मैं ट्यूब से जाती थी आ, पढ़ने के लिए, <laughs> टैक्सीज में जाती थी, बिल्कुल नॉर्मल तरीके से।
Do you miss that sometimes?
uh,
कई बार लगता है कि वापस वो जो जीवन जो बिल्कुल ही आ, लोगों की ग्लेयर से, लाइमलाइट से दूर, वो वापस आ जाए?
आ, बहुत बार ऑफ कोर्स ऐसे लगता तो है कि प्रिवेसी थोड़ी सी कम हो गई है पॉलिटिक्स में आने के बाद, लेकिन मैं जब भी ट्रैवल करना मुझे बहुत अच्छा लगता है और पेंटिंग का मुझे बहुत शौक है, म्यूजिक का बहुत शौक है, तो ये सब चीजों से मुझे बहुत, मेरा थोड़ा सा स्ट्रेस रिलीव होता है। और मैं जितना हो सके
पॉलिटिक्स से अब आपको टाइम मिल जाता है निकालने का इन सब चीजों के लिए?
ट्रैवलिंग के लिए टाइम नहीं मिलता है, लेकिन म्यूजिक के लिए बिल्कुल जैसे ही मैं गाड़ी में बैठती हूँ मैं म्यूजिक ऑन करती हूँ और बिल्कुल मुझे रिलैक्सेशन उससे बहुत मिलता है। मैं मैं गाती भी थी, मैंने कैलाश खेर जी से थोड़ा बहुत क्लासिकल सिंगिंग सिंग, सीखा भी है।
तो Rajasthan Tak के दर्शकों के लिए अगर आप दो लाइनें कुछ अगर गुनगुना के सुना पाएं, I insist, अगर आप कुछ।
नहीं, मैं अभी तो नहीं, मैं बिल्कुल आउट ऑफ प्रैक्टिस हूँ तो अभी तो नहीं। I shall do it another time, but I used to do it when I was you know just out of school for a few years, और uh, उसके बाद प्रैक्टिस नहीं रही। पर uh, बिल्कुल ये सब चीजें बहुत जरूरी है। मुझे लगता है हमारी हॉबीज को हमें भूलना नहीं चाहिए। हमारी जो ग्राउंडिंग होती है, जो हमारा बेसिक कैरेक्टर होता है, उससे हमको हमेशा जुड़ा हुआ रहना चाहिए।
शास्त्रीय संगीत आपने कितने समय सीखा?
साल भर, साल दो साल मैंने सीखा।
कोई इंस्ट्रूमेंट भी आपने?
मैंने नहीं, सिर्फ सिंगिंग, वोकल।
जी।
जी जी, मुझे बहुत शौक था बचपन से ही गाने का, तो वो पेंटिंग का भी बहुत शौक था, तो इसलिए मैंने डेकोरेटिव डेकोरेटिव आर्ट्स का कोर्स किया और उसके बाद कुछ समय तक मैंने उसको परस्यू भी किया, पर उसके बाद फिर वो छूट गया क्योंकि मैं सीधा फिर वापस जयपुर आई और जयपुर में मैंने अपना म्यूजियम और सब कुछ फिर संभालना शुरू किया, धीरे धीरे समझना शुरू किया और बिल्कुल फिर मैं उससे जुड़ गई। मेरे स्कूल भी फिर मैंने शुरू किए।
आइए थोड़ा सा चलते हैं, पर रियाज हो पाता है क्या, आप समय निकाल पाती हैं उसके लिए?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं हो पाता है। मैंने कोशिश की थी लॉकडाउन के समय कि मैं फिर से पेंटिंग और म्यूजिक शुरू करूं, लेकिन किसी ना किसी वजह से वो नहीं हो पाया।
जी।
जी।
अच्छा, अब थोड़ा सा राजनीति के बारे में बात करेंगे। आप 2013 में पॉलिटिक्स में आई, उस समय नरेंद्र मोदी जो कि गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे उस समय, उनकी प्रेजेंस में आपको पार्टी में लाया गया। बीजेपी का एक नेचुरल आपके लिए पार्टी थी जिसमें आपने आना था, या फिर समय के साथ आपको लगा कि ग्रोइंग पॉपुलैरिटी पार्टी की है तो इसलिए आपने डिसीजन लिया?
नहीं, मैं आ, हमारे प्रधानमंत्री जी जो उस समय मुख्यमंत्री थे गुजरात के, उनको बहुत एडमायर करती थी, उनके काम को बहुत मैंने आ, देखा भी और उनको बहुत मैं रिस्पेक्ट करती थी, एडमायर करती थी और बिल्कुल उन विचारधारा भी भारतीय जनता पार्टी की आ, जो थी उससे मैं बहुत रिलेट करती हूँ।
आइए गुजरात जी।
और जिस तरह से उन्होंने वहाँ पर डेवलपमेंट किया, हम सब उनको एक बहुत ही ऐसा फिगर के रूप में देखते थे और अभी भी देखते हैं कि वो हमारे देश को आगे ले जा सकते हैं और बहुत कुछ हमारे देश में परिवर्तन ला सकते हैं।
पर दिया जी ये बताएं कि अब क्या लगता है, लगभग आठ साल आप बिता चुकी हैं पॉलिटिक्स में, कई लोगों का कहना था कि आपके लिए नेचुरल फील्ड नहीं है ये, जिस तरह का वाद विवाद होता है, लोग कई बार आक्षेप भी लगाते हैं, कई तरह के की आरोप भी लगाते हैं। कई बार जब पिछली बार आपने चुनाव नहीं लड़ा था विधानसभा में तो कहा गया कि आपकी टिकट काट दी गई, ये कंट्रोवर्सी भी हुई थी उसको लेकर। तो क्या लगता है अब आपके लिए ये नेचुरल फील्ड है या फिर समय के साथ आप थोड़ी ज्यादा परिपक्व हो गई हैं?
देखिए, नेचुरल फील्ड का मतलब क्या होता है? मेरे जो फोरफादर्स हैं, उन्होंने हमेशा ही एडमिनिस्ट्रेट किया है, हमेशा ही जनता की सेवा की, चाहे वो गायत्री देवी जी की बात करें, मान सिंह जी की बात करें या जय सिंह जी की बात करें, तो वर्षों से जनता की सेवा ही की है।
जी। जी।
तो नेचुरल फील्ड किसको कहेंगे आप? Obviously it's in my genes, it is in my blood and I want to work for the people. That is the only reason जब मैं, क्योंकि मैं पॉलिटिक्स में आई और मैं सोशल वर्क से जुड़ी हुई थी, मेरे स्कूल्स मैंने शुरू किए, दोनों पैलेस स्कूल और महाराजा भवानी सिंह स्कूल।
जी, जो अभी भी आप
मेरा फाउंडेशन बिल्कुल अभी भी है और बहुत अच्छी तरह से चल रहे हैं, बहुत बढ़ गए हैं। और मेरा फाउंडेशन जो है पीडीकेएफ, उसको भी मैंने उसी समय शुरू किया और भी बहुत सारे कॉजेज से मैं जुड़ी हुई थी। तो मुझे लग रहा है कि हो सकता है कि हमारे लीडर्स ने कुछ देखा होगा कि नहीं ये इसको, और मैं और मैंने भी सोचा कि नहीं, हमको अगर मुझे कुछ सचमुच में बदलना है तो मुझे मेन स्ट्रीम में आना होगा, पॉलिटिक्स में आना होगा, तभी हम लोग एक्चुअल में कुछ बदलाव ला सकते हैं। किसी जीवन, किसी भी एक व्यक्ति के जीवन में अगर हमको बदलाव लाना है, उसके जीवन को अच्छा बनाना है, उसकी लाइवलीहुड को इम्प्रूव करना है, तो उसमें जरूरी है कि हम मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में आए।
तो लगता है वो मिशन आप कुछ हद तक पूरा कर पाई हैं अपना?
बिल्कुल, मुझे लगता है, मैं सवाई माधोपुर से एमएलए थी, वहां पर मैंने बहुत कुछ, बहुत प्रयास किया कि वहां डेवलपमेंट हो। बहुत पिछड़ा क्षेत्र है राजस्थान का, भरतपुर संभाग में आता है। पहले वो जयपुर अर्स्टवाइल जयपुर स्टेट का ही हिस्सा था और इसीलिए शायद मुझे वहाँ से टिकट दिया गया और मैं वहाँ से एमएलए चुनाव लड़ी। मुश्किल चुनाव था लेकिन मैं जीती, मेहनत की और वहाँ के कार्यकर्ताओं से भी, वहाँ की जनता से मेरा आज भी बहुत जुड़ाव है। और बिल्कुल बहुत कुछ हम लोगों ने बदलने की कोशिश की, लोगों की मानसिकता जो बहुत अलग थी उस समय, उसको भी बदलने की।
बिल्कुल, सवाई माधोपुर के लोगों से मेरी भी कई बार जब बात हुई तो उन्होंने कहा कि काफी कुछ काम diya kumari जी के समय में वहां पर हुआ, जो 2013 की विधानसभा में आप चुनकर वहां पे गई थी उस दौरान। पर ये बताएं कि आपने नाम लिया महारानी गायत्री देवी जी का, माना जाता है कि काफी बड़ा व्यक्तित्व था और सबसे सुंदर महिला मानी जाती थी, उनका किस तरह से इन्फ्लुएंस रहा आपके ऊपर?
जी, वो तो बिल्कुल आज भी हमारे लिए आइकॉन है पूरे राजस्थान के लिए और पूरे देश के लिए।
आइए
वो उस समय ना केवल उनकी खूबसूरती की वजह से, लेकिन उनके व्यक्तित्व की वजह से, उनके कैरेक्टर, उन्होंने जिस तरह से चुनौतियों का सामना किया उस समय इतना आ, कुछ महिलाएं महिलाएं बाहर नहीं निकलती थी, उस समय उन्होंने फर्स्ट गर्ल्स स्कूल एस्टेब्लिश किया, महारानी गायत्री देवी स्कूल, और जो पर्दा सिस्टम था उससे भी बाहर निकाला महिलाओं को, अपने आप भी उन्होंने सभी महिलाओं को आगे बढ़ाया।
जी जी।
वो पॉलिटिक्स में आई उस समय स्वतंत्र पार्टी के माध्यम से उन्होंने पार्टी को भी की फाउंडर थी वो, और उस समय उन्होंने बहुत संघर्ष किया।
जी जी
फिर उसके बाद इमरजेंसी के समय उनको जेल भी जाना पड़ा, वहां उनको बहुत परेशान किया गया। मेरे पिताजी को भी जेल में उस समय वो थे, तो उसके बावजूद भी उन्होंने इन सब चीजों का सामना बहुत ग्रेसफुली किया, अपनी डिग्निटी को इंटैक्ट रखा, और इसीलिए वो हम सभी के लिए एक आदर्श है और आइकॉन है राजस्थान के लिए।
जी जी जी। महाराजा भवानी सिंह जी ने, गायत्री देवी जी ने राजस्थान के लिए बहुत काम किया। कई संगठन हैं, स्कूल्स हैं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, पर अभी भी कई आप मानेंगे कि राजस्थान कई एरियाज में पिछड़ा हुआ है। जैसे कि आपने अभी भी पर्दा सिस्टम कहा, गांव ढाणियों में अभी भी वो है। इसके बावजूद के कई बार एफर्ट्स किए गए कि कुछ जो त्रुटियां हैं या जो पुरानी प्रथाएं चली आ रही हैं जो वो खत्म की जाएं, पर आपको लगता है क्या मेन इश्यूज हैं अभी राजस्थान में आपके साथ?
जी, मेन इश्यूज बिल्कुल महिलाएं अभी आ, लेकिन जब हमारी सरकार थी, जब मैं एमएलए थी उस समय बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो अभियान हमारे प्रधानमंत्री जी का है वो हमारे स्टेट में बहुत ही अच्छी तरह से चला, और जिस तरह से कन्या भ्रूण हत्या पे भी हम लोगों ने अवेयरनेस कैंपेन चलाया और उसमें बहुत हद तक हम सक्सेसफुल भी हुए।
जी जी
और जो चाइल्ड मैरिजेस हैं उस पर भी हम लोगों ने बहुत ज्यादा उसको भी बहुत अवेयरनेस फैला के जहां जहां इस तरह की कोई भी ऐसी घटना सामने आती थी उसका हम लोगों ने सख्त उस पर कदम उठाए। मैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की एम्बेसडर भी थी उस समय राजस्थान से।
जी
आ, हम लोगों ने बहुत अच्छा काम किया। हमारे प्रधानमंत्री जी भी बेटियों को आगे बढ़ाने के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं। महिला सशक्तिकरण के लिए उन्होंने इतने सारे योजनाएं चलाई। हर योजना अगर आप देखें केंद्र सरकार की तो उसमें आखिरी बेनिफिशियरी जो है वो महिला ही है।
जी।
चाहे वो जलधन योजना की बात करें, उज्ज्वला योजना की बात करें, हर योजना में महिला सशक्त होती है, मजबूत होती है। ग्यारह मंत्रियां मंत्री हैं हमारी जो महिलाएं हैं आज केंद्र सरकार में, वो भी बहुत बड़ा काम है। और मैं ये कहूंगी कि इसमें हर सरकार को बहुत आवश्यक है कि महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए, उनको उनका अधिकार देने के लिए मेहनत तो करनी है अभी भी।
एक शौचालय को लेकर एक बड़ा मुद्दा बनाया गया, वो उससे लगता है कि फायदा मिला है स्वच्छ भारत का ग्रामीण महिलाओं को राजस्थान।
बिल्कुल बिल्कुल स्वच्छ भारत, बिल्कुल बिल्कुल बहुत फायदा मिला है।
आइए थोड़ा सा
वो महिलाएं वेट करती थी कि कब अंधेरा हो तब हम लोग बाहर निकलें, या आ, सूरज उगने से पहले वो लोग बाहर जाती थी और वो उनके लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं होता था।
जी।
और अब घर घर जो शौचालय बने हैं उससे बहुत ज्यादा महिलाओं को आ, उनका वो जो आ, सेफ्टी भी बढ़ी है, आ, उनके लिए बहुत बड़ा काम हुआ है ये। और उस चीज को वो महिलाएं भी बहुत आ, कौन सोचता था, किसी ने सोचा भी नहीं था, लेकिन हमारे प्रधानमंत्री जी ने उनके इस पीड़ा को, इस दुख को समझा और घर घर जो शौचालय बने हैं उसमें उन्होंने उसकी शुरुआत की।
राजस्थान में कई जो राजनीतिक परिप्रेक्ष्य है वो काफी बदल रहा है, आने वाले समय में हो सकता है और भी बदल जाए, तो ऐसे में क्या आपको लगता है कि आप एक मुख्य प्रबल दावेदार के तौर, तौर पर सामने आ सकती हैं राजस्थान के अगले मुख्यमंत्री के तौर पर?
मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं समझती। और ये तो क्या है कि मीडिया और हर तरीके के ये इस तरह की चीजें चलती रहती हैं, बिल्कुल भी नहीं। मैं अभी एमपी हूँ राजसमंद से और मुझे जो कार्य दिया गया है अपनी क्षेत्र को संभालने का, और मैं जनरल सेक्रेटरी भी हूँ भारतीय जनता पार्टी राजस्थान से, मैं वो पूरी तरह से अपना जो मेरा जो कार्य क्षेत्र है, जो मुझे जिम्मेदारी दी है पार्टी ने, उसको निभा रही हूँ। उसके बाद आगे क्या होगा ये सब कुछ हमारा पार्टी का जो नेतृत्व है वो डिसीजन लेता है, ये हमारा डिसीजन नहीं है।
जी।
हम लोगों को हमारा काम सक्सेसफुली करना है, जनता के दिल में उतरना है, जनता की मदद करनी है।
मैं इसीलिए आपसे पूछना चाह रहा था थोड़ा सा कि क्योंकि आप काफी अपना समय डिवोट करती हैं पॉलिटिक्स के टुवर्ड्स, राजनीति में पूरी तरह से आप आ चुकी हैं, कोई अब ऐसा नहीं है कि आप पार्ट टाइम पॉलिटिशियन हो, तो इसलिए आने वाले समय में क्योंकि कई प्रकार की जो नाम है वो सामने आ रहे हैं जिनमें से आपका भी नाम एक है, तो अगर ऐसा प्रपोज किया जाता है तो I mean will you want to take it up?
ऐसा अभी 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 ऐसा कोई प्रपोज नहीं हुआ है और अभी मुझे लग रहा है ये बहुत जल्दी है कि किसी को भी हम लोग इस तरह से आगे बढ़ाएं या किसी का नाम ऐसे मीडिया में चलाएं, ये समय नहीं है ये सब करने का। अभी समय है जो
चलिए ये थोड़ा सा गंभीर गंभीर मुद्दा हो गया। आपसे जानना चाहूंगा कि diya kumari का बचपन कैसा था? क्या जैसे बाकी बच्चे शरारती होते हैं, आप भी बचपन में मतलब शरारती थी क्या? मतलब सिबलिंग्स के साथ आपका भी
मेरे जी मेरे सिबलिंग्स है नहीं <laughs> तो मैं जी बिल्कुल कजिन्स, मैं जब दिल्ली में स्पेशली जब दिल्ली में पढ़ी, क्योंकि मैं ज़्यादातर दिल्ली में ही पढ़ी, तो उस समय बिल्कुल मैं शरारती भी थी, बहुत ढीठ भी होती थी, स्टबन बहुत थी और बहुत बार मैं घर से बहुत तंग करती थी, पिटाई भी मुझे मिलती थी, बहुत मुझे डांट पड़ती थी।
मतलब कजन्स वगैरह? जी जी। पद्मिनी जी को बहुत तंग भी करती थी आप? जी।
और बहुत बार मैं जब सात आठ साल की थी, दस साल की थी, घर छोड़ के अपना सूटकेस सूटकेस पैक करके घर छोड़ के चली जाती थी बस स्टैंड पे और वहां बैठ जाती थी कि मैं घर छोड़ के जा रही हूँ, या तो मेरी बात मानो या मैं घर छोड़ रही हूँ।
अच्छा,
तो कुछ नहीं होता था, एक दो घंटे बाद वापस मैं घर आ जाती थी। लेकिन बिल्कुल नहीं तो कोई नहीं मना नहीं, कई बार बिल्कुल मनाते थे, कोई ना कोई घर से आता था समझाने के लिए, तो मैं इस तरह से करती थी।
कोई मनाता नहीं था आपको वापस आने के लिए? जैसे
मैं काफी वैसे स्टबर्न थी मैं कहूँगी, बहुत ज़्यादा शरारती थी या नहीं वो पता नहीं, लेकिन बिल्कुल वो सारी जो बच्चों में वो शरारत भी होती है, स्टबर्ननेस भी होती है, बहुत सारी चीज़ें हम लोग करते हैं जो बचपना कहते हैं उसको, इमेच्योरिटी भी होती है, वो सब चीज़ें भी बिल्कुल मेरे में भी वो सारे ट्रेट्स I am sure थे।
जी। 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 और आपके पिताजी ब्रिगेडियर भवानी सिंह जी जब अलग-अलग जगह जाते होंगे क्योंकि काम उनको ले जाता होगा, तो आप भी उनके साथ ट्रैवल करना पसंद करती थी या फिर आप घर पे ही रहते थे?
जी, जब आ, स्कूल मेरी जब स्कूलिंग शुरू हो गई फिर तो मैं ज़्यादातर दिल्ली में ही थी।
जी।
आ, तब फिर उन्होंने रिटायरमेंट भी ले ली थी आर्मी से।
जी।
उससे पहले बचपन में बहुत छोटी थी तब नसीराबाद में पोस्टेड थे मेरे पिताजी, तब मैं उनके साथ ही थी। और उसके बाद जब मेरे पिताजी ब्रुनाई में एम्बेसडर, जब उन्होंने हाई कमीशन की शुरुआत की, वो फर्स्ट हाई कमिश्नर मेरे फादर थे।
जी।
और उस समय मैं डेफिनेटली ब्रुनाई गई थी बहुत समय के लिए, दो तीन महीने रही भी थी। आ, बिल्कुल, तो उनके साथ बहुत सारी जगहों पे मैंने ट्रैवल किया है मेरे पेरेंट्स के साथ।
जी।
मुझे बहुत अच्छा लगता था ट्रैवल करना और मेरे पिताजी के साथ मुझे अलग अलग देशों में ट्रैवल करने का भी मौका मिला है। बहुत सारे पोलो टीम्स मेरे पिताजी ले जाते थे हर देश में, तो उसमें भी मुझे बहुत अच्छा लगता था। बहुत अलग अलग टाइप के लोगों से मिलने का मौका मिलता था, देखने का मौका मिलता था, इंटरेक्ट करने का मौका मिलता था। तो बिल्कुल मैं कोशिश, वो बिल्कुल एक एजुकेशन होता है ट्रैवलिंग भी, it's part of your education.
जी बिल्कुल, एब्सोल्युटली।
जब तक आप एक्सपीरियंस नहीं करेंगे फर्स्ट हैंड उस जगह को, वहाँ की हर चीज़ को, तब तक आप उस उस कंट्री को समझ नहीं सकते। और ये मुझे सौभाग्य मिला मेरे पेरेंट्स के साथ ट्रैवल करने।
जी। अगर बात करें अभी आपका प्रेजेंट रोल, आप सांसद हैं राजसमंद लोकसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी से, वहां पर जाना अक्सर होता है, वहां पे रह पाती हैं या फिर टाइम डिवाइड करना मुश्किल हो जाता है जयपुर और राजसमंद के बीच?
नहीं, बिल्कुल वो बैलेंस तो करना होता है।
जी।
तो मैं हर विधानसभा, मेरी आठ विधानसभाएं हैं लोकसभा में और सारी थोड़ी दूर दूर है और बहुत लंबी लोकसभा है, बिल्कुल नया है।
जी। थोड़ा सा नया इलाका है आपके लिए वो।
मैं इससे पहले कभी राजसमंद गई भी नहीं थी, लेकिन फिर पार्टी ने जब कहा,
जी। पर जीतना मुश्किल हुआ या वहां पे वो जो वेव चल रही थी उस समय, उसमें आपको लगता है कि?
बिल्कुल हम लोग सब हमारे प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी के नाम पे जीते हैं और मैं बिल्कुल हम सभी उनके आभारी हैं कि उनकी वजह से हम लोगों को बहुत अच्छी रिकॉर्ड मतों से हम सब जीते हैं, पच्चीस के पच्चीस सांसद।
जी।
और वहां मैं जाती हूँ महीने में एक बार, हर विधानसभा में मैं जाने का प्रयास करती हूँ।
diya kumari जी, एक सवाल ये है कि जब आप अक्सर बाहर निकलती हैं, क्योंकि आप राजघराने से रही हैं, तो बहुत बड़ा दायित्व होता है, आप मान के चलती हैं कि काफी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपके कंधों पे,
बिल्कुल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी है,
वो डिग्निटी, वो ग्रेस कैरी करने का।
वो डिग्निटी ग्रेस कैरी करने का भी और उस लेगेसी को आगे बढ़ाने का भी।
जी, क्या है वो लेगेसी है?
तो बिल्कुल
क्योंकि जो पूर्व महाराज भवानी सिंह जी हैं उनकी अपनी एक लेगेसी मानी जाती है, तो आप अपनी एक आइडेंटिटी क्रिएट करने की कोशिश कर रही हैं इंडिपेंडेंट ऑफ हिम, या फिर आपको लगता है वही लेगेसी आपको आगे लेके जानी है?
देखिए, अब मैं अपनी आइडेंटिटी क्रिएट करती हूँ या नहीं वो तो आगे की बात है, लेकिन उनकी जो लेगेसी है, उनकी और उनके मेरे पूर्वजों की जो लेगेसी है, उसको भी अगर मैं कैरी फॉरवर्ड कर सकूं और अच्छी तरह से वो जिस वो जो पूरा जो उनका कल्चर है हमारा, हमारे ट्रेडिशंस हैं, हमारी ये सारी धरोहर है, इसको संभाल के आगे वाली जनरेशन को आप समझा के उनको कैसे इसको संभालना है, प्रोटेक्ट करना है, प्रिजर्व करना है, ये भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है।
जी।
और ये अगर मैं निभा सकूं तो ये भी बहुत बड़ी बात होगी मेरे लिए।
ये बहुत बड़ी बात होगी, ये कहना है राजस्थान के पूर्व राजघराने की राजकुमारी diya kumari का के जो दायित्व है उससे बड़ी बात है कि जो लेगेसी उनके पिताजी ने उनके ऊपर छोड़ी है उसको वो किस तरह से संजो के रखती हैं और आगे कैरी फॉरवर्ड करती हैं। कैमरा पर्सन निखिल शर्मा के साथ मैं देव अंकुर वधावन, rajasthan Tak के लिए।